दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। इसके साथ ही वीडियो के अंत में आपसे एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, जिसमें से किसी एक को Bihari Media की ओर से एक लकी प्राइज जीतने का मौका मिलेगा। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। दूसरी तरफ जमानत के बाद भी लालू को आएगी मुश्किलें। सीआरपीसी की धारा चार सौ सत्ताईस को आधार बनाकर जमानत रद्द कराने सुप्रीम कोर्ट पहुंच सकती है सीबीआई। जी हां, चारा घोटाले के मामले में लालू प्रसाद को मिली जमानत के खिलाफ सीबीआई सुप्रीम कोर्ट का रुख कर सकती है। सीबीआई ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है और जल्द सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर करेगी। सीआर की धारा चार सौ सत्ताईस को आधार बनाते हुए सीबीआई सुप्रीम कोर्ट से लालू प्रसाद की जमानत रद्द करने का आग्रह करेगी। सीबीआई के मुताबिक लालू प्रसाद को चार मामले में अलग अलग सजा हुई है, लेकिन सीबीआई कोर्ट ने सभी सजा एक साथ चलाने का आदेश नहीं दिया है। बिहार सरकार का बड़ा फैसला, अब सड़क दुर्घटना में मौत होने पर परिजनों को मिलेगा मुआवजा, जाने कितने मिलेगी राशि। जी हां, सड़क दुर्घटना में होने वाले मौत या गंभीर रूप से घायलों को सरकारी राहत प्रदान करने के लिए स्तरीय दावा न्यायाधिकरण का गठन होगा। परिवहन विभाग ने इस बाबत निर्णय ले लिया है। अनुमंडल पदाधिकारी के माध्यम से राज्य स्तरीय सड़क दुर्घटना के हताहत लोग मुआवजा राशि के लिए दावा कर सकेंगे। उल्लेखनीय है कि राज्य सड़क दुर्घटना में मौत होने पर उनके निकटतम परिजनों को पाँच लाख तो गंभीर रूप से घायलों को ढाई लाख रुपए देगी। बिहार में इस साल गर्मी करेगी हालत खराब, मौसम विभाग का पूर्वानुमान, राज्य में सामान्य से कम होगी बारिश। जी हां, सूबे में इस बार मानसून की बारिश सामान्य से कम होगी। मौसम विभाग की ओर से जारी ताजा पूर्वानुमान के मुताबिक ईस्टर्न यूपी और राज्य के पश्चिमी भाग में सामान्य से कम बारिश के आसार है, जबकि पूर्वी बिहार में स्थिति थोड़ी बेहतर रहेगी और सामान्य के आसपास बारिश होगी। सूबे में कहीं भी सामान्य से अधिक बारिश का पूर्वानुमान नहीं है। हालांकि मौसमविदों का कहना है कि अभी यह प्राथमिक आंकड़ों के विश्लेषण के आधार पर जारी किया गया पूर्वानुमान है। मई के अंत तक जारी होने वाले पूर्वानुमान की सटीकता ज्यादा बेहतर होगी। मुजफ्फरपुर में 25 अप्रैल को होने वाली रैली स्थगित, अभ्यर्थियों को एंट्रेंस पास वापस करने का आदेश। कोरोना के बढ़ते मामले के बीच भारतीय सेना में भर्ती के लिए 25 अप्रैल को मुजफ्फरपुर में आयोजित रैली स्थगित कर दी गई है। इसके साथ ही सेना भर्ती कार्यालय ने अभ्यर्थियों को रिक्रूटमेंट रैली एंट्रेंस पास वापस करने का निर्देश दिया है। आपके जानकारी के लिए बता दें कि यह रैली 25 अप्रैल को सेना भर्ती कार्यालय चक्कर मैदान में आयोजित होनी थी।
बड़ी खबर, बेघर भी ले सकेंगे एलपीजी कनेक्शन, आवासीय प्रमाण पत्र की अब कोई जरूरत नहीं। जी हाँ, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने एलपीजी के नए कनेक्शन लेने वाले ग्राहकों को बड़ी राहत दी है। अगर आपके पास आवासीय प्रमाण पत्र नहीं है तो भी आप एलपीजी सिलेंडर का कनेक्शन ले सकते हैं। पहले आवासीय प्रमाण पत्र जरूरी था। सूबे में लगभग अठासी लाख संतावन हजार एलपीजी उपभोक्ताओं को सेवा देती है। इनमें अकेले पटना जिले में आठ लाख संतावन हजार ग्राहक हैं। सरकार ने बताया था कि सरकार प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत अगले दो वर्षों में एक करोड़ से ज़्यादा फ्री में एलपीजी कनेक्शन देगी। सरकार का लक्ष्य सभी गरीब परिवारों को निःशुल्क एलपीजी कनेक्शन उपलब्ध कराना है। सरकार अब बिना आवासीय प्रमाण पत्र के एलपीजी कनेक्शन दे रही है। इसके अलावा लोगों को अपने पड़ोस के तीन डीलरों से एक रिफिल सिलेंडर प्राप्त करने का विकल्प मिलेगा। खत्म हुआ विवाद, ईवीएम से ही होगा बिहार पंचायत चुनाव। विधानसभा वाली एम टू ईवीएम से होगा चुनाव। छह पदों के लिए हर बूथ पर होगी अलग अलग ईवीएम। जी हां, बिहार पंचायत चुनाव विधानसभा चुनाव में इस्तेमाल हुई एम टू ईवीएम से होगा। राज्य निर्वाचन आयोग ने कल इससे जुड़े आधिकारिक बयान जारी कर दिया है। M two EVM single post EVM है। त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में छह पदों के लिए हर बूथ पर छह अलग अलग ईवीएम का इस्तेमाल होगा। बिहार पंचायत चुनाव के लिए बनने वाले अनुमानित एक लाख बीस हजार बूथों के लिए राज्य निर्वाचन आयोग को लगभग सात से आठ लाख ईवीएम की जरूरत होगी। भारत निर्वाचन आयोग ने राज्य निर्वाचन आयोग को ईवीएम उपलब्ध कराने का जिम्मा लिया है। और बिहार सरकार का बड़ा ऐलान, प्रवासी मजदूर को दी जाएगी नौकरी, स्किल्ड लेबर को 10 लाख का लोन। जी हां, बिहार सरकार में श्रम संसाधन विभाग के मंत्री जीवेश मिश्रा ने बताया कि कोरोना महामारी के कारण पलायन को मजबूर प्रवासी मजदूर को बिहार में ही नौकरी दी जाएगी। श्रम संसाधन मंत्री जीवेश मिश्रा ने कहा कि कोरोना के समय दूसरे राज्य से बिहार आने वाले मजदूर के लिए रोजगार की व्यवस्था की जा रही है। इसके लिए उनकी कुशलता को देखते हुए 10 लाख का रुपये का लोन भी उन्हें दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि इसमें सरकार की ओर से 5 लाख का अनुदान दिया जाएगा। शेष बचे पाँच लाख चौरासी किस्तों में उन्हें वापस करना होगा। बिहार में डीएल और फिटनेस प्रमाण पत्र अब 30 जून तक होंगे मान्य, परमिट के लिए इस तारीख तक करें आवेदन। जी हां, कोरोना महामारी को देखते हुए ड्राइविंग लाइसेंस, फिटनेस प्रमाण पत्र, वाहनों के रजिस्ट्रेशन और परमिट जैसे मोटर वाहन दस्तावेज की वैधता को 30 जून 2021 तक बढ़ा दिया गया है। केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के निर्देश पर परिवहन विभाग ने क्षेत्रीय परिवहन प्राधिकार, सभी जिला परिवहन प्राधिकार और मोटरयान निरीक्षक को पत्र लिखकर इसकी जानकारी दी है। आपको बता दें कि इसका लाभ उन वाहन चालकों को मिलेगा जिनके दस्तावेज की वैधता 1 फरवरी 2020 या उसके बाद समाप्त हो चुकी है और कोरोना संक्रमण के कारण इसे फिलहाल बढ़ाया नहीं जा सकता है। परमिट के लिए 30 अप्रैल तक आप आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए परिवहन विभाग ने बिहार, पश्चिम बंगाल और बिहार छत्तीसगढ़ के बीच परमिट संबंधित आवेदन करने की तारीख 30 अप्रैल तक बढ़ा दी है। पहले 15 अप्रैल तक अंतिम तिथि थी। बिहार में कोरोना के बढ़ते मामले पर हाईकोर्ट ने जताई चिंता, स्वास्थ्य विभाग की जमकर खिंचाई। जी हां, बिहार में कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामले पर पटना हाईकोर्ट ने चिंता जताते हुए स्वास्थ्य विभाग को पूरी जानकारी देने का आदेश देते हुए जमकर खिंचाई की है। कोर्ट ने जांच रिपोर्ट में देरी, इलाज नहीं मिलने आदि पर चिंता जताई है। कोर्ट का कहना था कि आम जन के लिए सरकारी अस्पताल का दरवाजा लगभग बंद सा है। आम जन को भर्ती करने से मना कर दिया जा रहा है। कहीं बेड नहीं होने तो कहीं ऑक्सीजन नहीं होने की जानकारी दी जा रही है। यह गलत है। अस्पताल आए लोगों को भर्ती करने तथा उन्हें बेहतर इलाज देने की व्यवस्था की जानी चाहिए। सुविधा नहीं है तो उसे बढ़ाने तथा संसाधन उपलब्ध कराने की कार्रवाई करें। जरूरत के हिसाब से संसाधन मुहैया कराए। कोर्ट ने मामले पर अगली सुनवाई 17 अप्रैल की तारीख निर्धारित की है। बड़ी खबर, केंद्र सरकार की स्क्रैप पॉलिसी के तहत बिहार में करीब डेढ़ लाख गाड़ियां होगी सड़क से बाहर। फिटनेस जांच के लिए बिहटा में खुलेगा केंद्र। राज्य को प्रदूषण मुक्त बनाने के लिए राज्य सरकार इलेक्ट्रिक बैटरी व सीएनजी से चलने वाली गाड़ियों को बढ़ावा दे रही है। सरकार व्यावसायिक वाहनों में अनुदान भी दे रही है ताकि लोग पुरानी गाड़ियों को सीएनजी में कन्वर्ट कर ले। वहीं विभाग सड़क से पुरानी गाड़ियों को हटाने के लिए बिहटा में निरीक्षण एवं प्रमाणीकरण केंद्र खोलेगा। इस केंद्र के माध्यम से ही पुरानी गाड़ियों को सर्टिफिकेट दिया जाएगा कि वह सड़कों पर चलने के योग्य है या नहीं। बिना इसके सर्टिफिकेट के लिए कोई सड़क पर गाड़ी नहीं चला पाएगा। आज की सबसे पहले खबर है, नीतीश कैबिनेट ने नौ एजेंडे को पास किया। नेचर सफारी ओपी के लिए छियानवे, सरकारी अतिथि गृहों में एक सौ इक्यावन बहालियां होगी। जी हां, बिहार कैबिनेट की कल वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बैठक हुई। सीएम नीतीश कुमार की अध्यक्षता में हुई इस बैठक में कुल नौ एजेंडों पर मुहर लगी है। नीतीश सरकार ने एक बार फिर दो विभागों में रोजगार सृजन करने फैसले लिए हैं। राजगीर में नेचर सफारी ओपी के लिए छियानवे पदों, जबकि जिलों के सरकारी अतिथि गृहों में एक सौ इक्यावन रसोइयों के पदों का सृजन किया जाएगा। इसके अलावा सरकार ने युवाओं, महिलाओं के स्वरोजगार के लिए कुल 400 करोड़ रुपए की भी स्वीकृति दी है। बिहार बोर्ड ने डीएलएड कंपार्टमेंटल के साथ तीन परीक्षाएं अगले आदेश तक कैंसिल की। जी हां, बिहार बोर्ड ने कोरोना के बढ़ते मामले को लेकर छात्रों के हित में तीन परीक्षाओं को निरस्त कर दिया है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा जारी आदेश में कहा गया है कि कोरोना महामारी से वर्तमान की स्थिति काफी खराब हो गई है। विषम परिस्थितियों में अप्रैल और मई में होने वाले तीन परीक्षाओं को अगले आदेश तक के लिए निरस्त कर दिया है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने जिन तीन परीक्षाओं को निरस्त किया है उसमें डीएलएड विशेष परीक्षा इंटरमीडिएट कंपार्टमेंटल सब विशेष परीक्षा 2021 तथा माध्यमिक कंपार्टमेंटल सब विशेष परीक्षा शामिल है। राज्य में अगले दो दिन बढ़ेगा तापमान, फिर होगी बारिश। जल्दी जल्दी मौसम बदलने से बीमार हो रहे हैं लोग। जी हाँ, राज्य में अगले दो दिन अधिकतम तापमान में दो से तीन डिग्री बढ़ने के आसार है। दरअसल एक बार फिर प्रदेश में पछुआ हवा चलनी शुरू हो गई है। उधर झारखंड में सक्रिय चक्रवात के कारण दक्षिणी बिहार में एक दो स्थानों पर बिजली चमकने के साथ साथ गरज के साथ हल्की बारिश का भी अनुमान है। आईएमडी पटना के मुताबिक इससे मौसम में कोई खास उलटफेर होने की संभावना नहीं है। आईएमडी पटना की आधिकारिक जानकारी के मुताबिक 21 अप्रैल से पुरवैया हवा एक बार फिर चलने लगेगी। बिहार में ढाई लाख लोगों को रोजगार देगा एनएचएआई। 400 सड़क परियोजना में काम कर रहे हैं 6000 मजदूर। राज्य में मुख्य सड़कों के निर्माण की इस समय चल रही करीब 400 परियोजना में करीब 6000 श्रमिक काम कर रहे हैं। इसके अलावा भी बाहर से आने वाले श्रमिकों को रोजगार दिलाने के लिए पथ निर्माण विभाग तैयारी कर रहा है। वहीं केवल एनएचएआई राज्य में अपनी करीब 11,000 किलोमीटर की लंबाई में सड़क निर्माण परियोजना पर काम शुरू होने के बाद करीब ढाई लाख लोगों को रोजगार देने का दावा कर रहा है। सूत्रों का कहना है कि कोरोना संकट के कारण अन्य राज्यों से बिहार लौटने वाले श्रमिकों को रोजगार देने की सरकार तैयारी कर रही है। इसी के तहत पथ निर्माण विभाग भी तैयारी में जुटा हुआ है। राज्य में मजदूर को 10 लाख का लोन, जिसमें 5 लाख माफ, रोजगार शुरू करने के 12 माह बाद चौरासी किस्तों में देने होंगे 5 लाख। पोर्टल पर दर्ज करा ले अपना नाम। सीएम नीतीश कुमार ने बिहार के बाहर रहकर मजदूरी करने वालों से अपील की है कि वे चाहे तो वापस आ सकते हैं। सरकार उनके हुनर के मुताबिक उन्हें रोजगार करने के लिए लोन उपलब्ध कराएगी। ग्रामीण विकास मंत्री ने प्रवासी मजदूर को जॉब कार्ड देने की बात कही है। स्किल्ड मजदूरों को रोजगार के लिए श्रम विभाग भी तैयारी कर रहा है। श्रम विभाग के मंत्री जीवेश कुमार ने बताया कि दूसरे राज्यों से आए साढ़े नौ लाख लोगों को पंचायत स्तर पर स्किल मैपिंग कराई गई है। वो चाहे तो लोन लेकर अपना रोजगार शुरू कर सकते हैं। मजदूरों को राज्य सरकार स्वयं का व्यवसाय करने के लिए 10 लाख रुपए का लोन मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के माध्यम से देने का काम कर रही है, ताकि आने वाले मजदूर अपने हुनर और कौशल के माध्यम से अपना व्यवसाय कर बिहार के अन्य और लोगों को भी रोजगार देने का काम करे। इस योजना के तहत पाँच लाख की सब्सिडी मिलेगी। लोन लेने वालों को पाँच लाख रुपए ही लौटाने होंगे, वह भी रोजगार शुरू होने के 12 महीने बाद चौरासी आसान किस्तों में। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि क्षेत्रफल के दृष्टि से बिहार का सबसे छोटा जिला कौन सा है। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।